हेलो एवरीवन, क्लास फिफ्थ की ईवीएस में हम सीड्स एंड सीड्स पढ़ रहे हैं, राइट। तो हमने प्रीवियस वीडियो में आपको वो एक्टिविटीज़ करने के लिए बोला था, find, do this and find out, right. तो हमने एक एक्टिविटी की थी जिसमें हमने बोल वन में चने डाले थे, उसको हमने कम्प्लीटली पानी से ढक ढका था, मतलब पानी भरा था उसमें। फिर बॉल टू में हमने चने किसी वेट क्लॉथ में रैप कर लिए थे, ठीक है। तीसरे बॉल में हमने चने ऐसे ही डाले, ना किसी वेट क्लॉथ में रैप किए थे, ना उसमें पानी डाला था, ठीक है। अब हम आज देखेंगे कि आ, कुछ दिनों बाद उनके साथ क्या हुआ, ठीक है। ऑब्जर्वेशन देखेंगे आज। तो हमने उनको फिर लिड से भी कवर किया था, ठीक है। फर्स्ट केस में हम क्या देखेंगे, एज you know कि हर एक सीड की टेंडेंसी होती है, वो क्या कर लेता है, वो एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर को, ठीक है। वाटर जब वो एब्जॉर्ब कर लेता है तो वो स्वेलो हो जाता है, वो फूल जाता है। That means कि वो अपने साइज में डबल हो जाता है। तो that means कि हर एक सीड की टेंडेंसी क्या होती है, टू एब्जॉर्ब वाटर। हर एक सीड में होल होता है जहां से वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। अब हम फर्स्ट केस में देखेंगे, हमने पानी डाला था एक बाउल में, ठीक है, उसमें हमने चने डाले थे, तो पानी बिल्कुल कवर अप किया था उन चनों को। तो उसमें क्या हम ऑब्जर्वेशन देखेंगे, उसमें देखेंगे हम कि उस, उन्होंने वो पानी एब्जॉर्ब कर लिया था, तो वो क्या हुए होंगे, वो स्वेलो हुए होंगे, वो फूल गए होंगे। That means कि वो अपने साइज से डबल हुए होंगे। ये फर्स्ट केस में बात रही। सेकंड केस में हमने सेम टाइम सेम ड्यूरेशन दी, तो उसमें रिजल्ट्स डिफरेंट आएंगे। हमने उसमें पानी ढक के नहीं रखा था, हमने क्या किया था, हमने एक वेट क्लॉथ में, हमने एक कॉटन में उनको रैप किया था, वेट जो होता है, गीला जो होता है, ठीक है, मेक श्योर कि वो ड्राई अप ना हो। तो फिर हमने क्या देखा था आफ्टर सम डेज, तो हमने देखा था वहां से स्प्राउट्स निकल आए होंगे, ठीक है। तो थर्ड केस में हमने कोई रिजल्ट नहीं देखा, क्योंकि ना हमने उसको किसी में रैप किया था वेट क्लॉथ में, तो ना उसमें हमने पानी डाला था। That means जैसे हमने चने आ, कुछ दिन पहले डाले थे वैसे के वैसे वो उस टाइम भी है। That means कि उसमें कोई रिजल्ट हमें देखने को नहीं मिला। हो गई ये बात। अब आपको पता ही है कि सीड जर्मिनेशन के लिए आपने सीड जर्मिनेशन पढ़ा कि एक सीड से कैसा नया प्लांट निकल आता है, ठीक है, फिर उसको कैसे स्टेम्स, ब्रांच, लीव्स कैसे निकल आते हैं, एक प्लांट बनता है, ठीक है। तो सीड जर्मिनेशन तब पॉसिबल है जब एक you know जब सीड को तीन चीजें मुयस्सर होती है तब जाके सीड जर्मिनेशन होती है। पहला होता है um, पानी, सेकंड होता है एयर और थर्ड होता है न्यूट्रिएंट्स। तो न्यूट्रिएंट्स uh, की बात अगर हम करेंगे, जैसे कि आपको पता ही है कि एयर तो वो एटमॉस्फेयर से लेंगे और वाटर उनको हम देंगे जब जिस सीड को भी हम बोएंगे। तो न्यूट्रिएंट्स कहाँ से लाते हैं? एज you know जो ह्यूमन बींग्स है, एनिमल्स है, सबों को न्यूट्रिशन की जरूरत होती है, सबों को एनर्जी की जरूरत होती है, तो वो कहाँ से मिलता है हमें? फूड से, ठीक है।
फ़ूड में सारे न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट्स हो, प्रोटीन्स हो, फैट्स हो, विटामिन्स हो, ये सारे मेजर कंपोनेंट होते हैं किसमें, हमारे फ़ूड में। तो वाइड वैरायटीज़ हमारे पास होती है फ़ूड की, अलग अलग तरह की फ़ूड होती है। तब जाके जब हम मिक्सअप सारे फ़ूड खाते हैं, क्योंकि एक फ़ूड में एक कंपोनेंट होता है, दूसरे फ़ूड में दूसरा कंपोनेंट होता है। जब हम आ, मतलब वाइड वैरायटीज़ ऑफ फ़ूड खाते हैं तब जाके हमारा जो डाइट होता है वो बैलेंस होता है, तब जाके हमारी बॉडी को सारे न्यूट्रिशंस मिलते हैं, ठीक है। ऐसी सीड्स को भी न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं और वो न्यूट्रिशन कहाँ से लाते हैं, वो लाते हैं जो उनके लिए न्यूट्रिएंट्स रिक्वायरमेंट होती है, वो लाते हैं वो सॉइल से। तो इंसान तो सॉइल नहीं खा सकते ना, ना जानवर, क्योंकि हमारे पास अवेलेबल होती है वाइड रेंज ऑफ फ़ूड, ठीक है। तो ये जो सीड्स होते हैं ये कहाँ से लाते हैं, ये न्यूट्रिएंट्स ये लाते हैं सॉइल से, ठीक है, अपन ग्रो करने के लिए। That means कि एक सीड को सॉइल की ज़रूरत होती है जिसमें वो न्यूट्रिएंट्स गेन कर लेती है, ठीक है। हो गई ये बात। तो फ़र्स्ट केस में फ़र्स्ट केस में सीड जर्मिनेशन क्यों नहीं हुई, क्योंकि वाटर तो अवेलेबल था, ठीक है, तो एयर नहीं था, क्योंकि कंप्लीट वो वो किससे भरा हुआ था, पानी से, तो पानी में एयर घुस नहीं सकती, ठीक है, तो उसमें न्यूट्रिएंट्स भी नहीं थे। That means only water was available for them, ठीक है। तो उसमें जर्मिनेशन हमें देखने को नहीं मिलेगी। हमने सिर्फ देखा कि वो साइज में डबल हुए होंगे क्योंकि उनकी टेंडेंसी होती है एब्जॉर्ब वाटर करने की। सेकंड केस में हमने क्या देखा, हमने जब सीड्स को रैप अप किया था कॉटन में, ठीक है, वहाँ से स्प्राउट्स निकल आए, तो that means कि हमने उसमें लिमिटेड क्वांटिटी थी वाटर की उन, क्योंकि वेट था वो क्लॉथ, ठीक है, और एयर भी मिल रहा था उनको, लेकिन न्यूट्रिएंट्स नहीं मिले, तभी जाके उनमें स्प्राउट्स निकले, प्लांट नहीं निकल आया, ठीक है। थर्ड केस में हमने क्या देखा, थर्ड में केस में हमने कोई रिजल्ट नहीं देखा, एयर तो था ही था, लेकिन वाटर और न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल नहीं थे, that means उसने कोई रिजल्ट नहीं दिखाया। तो हम क्या देखेंगे, पहले केस में ये आपके बुक में एक टेबल बना बना गया है, तो उसमें लिखा है कि आर सीड्स गेटिंग एयर। तो पहले बॉल में हम अगर देखेंगे, हाँ वो वहाँ पे उसमें एयर नहीं मिलता, ठीक है, क्योंकि वो कम्प्लीटली भरा हुआ है किससे, पानी से। दूसरे में है कि आर सीड्स गेटिंग वाटर, हाँ मतलब एक बॉल फर्स्ट में भी वाटर अवेलेबल है, सेकंड में भी है और थर्ड में नहीं है। और जो एयर की बात है वो बॉल सेकंड में है और बॉल थर्ड में है, लेकिन बॉल फर्स्ट में नहीं है। अगर हम देखेंगे what change do you see, हमने फर्स्ट बॉल में वो स्वेल अप हो गए, ठीक है, वो फूल गए, वो साइज में डबल हो गए। सेकंड में हमने क्या देखा, वहाँ से स्प्राउट्स निकल आए, और थर्ड में हमने कौन सी चेंज देखी, कोई चेंज हमने नहीं देखी, हो गए ये। और दूसरा है कि have the seeds sprouted, पहले बॉल में सीड स्प्राउट्स नहीं हो गए, वो डबल साइज हो गए। सेकंड बॉल में हाँ स्प्राउट्स निकल आए, थर्ड बॉल में कुछ भी चेंज नहीं हो गई। तो In which ball did the seed sprout, किसमें ये जो होते हैं सीड्स वो किस वाले बॉल में स्प्राउट हो गए, ठीक है, स्प्राउट्स किस वाले सीड में निकल आए, बॉल टू में, ठीक है। तो सो uh, यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज होता है, what difference did you see between the ball and other balls, मतलब between ball two and first and second ball, ठीक है। बॉल टू में हमने देखा वहाँ से स्प्राउट्स निकल आए, ball first and ball third में हमने देखा वहाँ पे कोई स्प्राउट्स नहीं निकल आया, ठीक है। दैट मीन्स कि जो गोपाल की जो माँ थी उसने डैम्प क्लॉथ में क्यों वो रैप किए थे चने, ताकि वहाँ से स्प्राउट्स निकले, क्योंकि उनको एयर भी चाहिए था और एक लिमिटेड क्वांटिटी पानी की भी चाहिए होती थी, तभी जाके वहाँ से स्प्राउट्स निकल आए, ठीक है। तो कंक्लूजन यहाँ पे क्या निकला कि सीड जर्मिनेशन के जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक तो होता है पानी, दूसरा होता है एयर और तीसरा होता है nutrients. So this was all about our today's topic. I hope आपने एंजॉय किया होगा। So this was all about it. Thank you.